Good afternoon everyone. So आज के वीडियो में मैं आपको एक अपडेट दिखाऊंगा जो कि मैंने डेवलप किया है और सिंपल वे में ये Information को रिसीव कर रहा है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप देख सकते हो कि it's a one way, और वन वे का मतलब है हमारा जो हेज मोड है यहाँ पे जो सेट है, trade preference position mode, it's one way mode. तो ये अभी वन वे मोड पे शो कर रहा है, लेकिन अगर इसे मैं हेज मोड कर दूंगा, ठीक है, और यहाँ पे वन वे है, अभी मैं इसको रिफ़्रेश करूँगा, ये हेज मोड हो गया। ओके, ये सो ये हमें बताएगा, एटलीस्ट Information देगा कि हम कौन से मोड पे हैं। और let's go again, preference, position mode, one way mode, confirm, confirm और रिफ़्रेश, वापस से ये वन वे मोड हो गया। ठीक है, अभी मैं रिफ़्रेश करूँगा दोबारा तो ये वन वे ही रहेगा, क्योंकि ये उससे Information ले रहा है Binance के सर्वर से कि मेरा मोड कौन सा है। दूसरी चीज़ है एपीआई के बारे में बताना चाहता हूँ आपको। एपीआई सिंपली क्या होता है कि लेट्स से आपको यहाँ पे एक ट्रेड डालना है और एक एग्जांपल के तौर पे आपके ई एक्सपर्ट एडवाइज़र है जो कि ऑटोमेटिक डिसाइड करता है कब ट्रेड डालना है, कब ट्रेड को क्लोज़ करना है। ओके, बहुत सारी कंडीशन होती हैं कि यूजुअली जो Binance का स्ट्रक्चर होता है ट्रेड का, वो मैं आपको समझा देता हूँ कि किस तरीके से काम करता है और उसी तरीके से हमारा भी ये पे हमें काम करना होगा। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने एक ऑर्डर डाला है, ठीक है, वो है हमारा बाई और वो है लिमिट ऑर्डर। ओके, और उसका वैल्यू है चौंतीस हज़ार। ठीक है, अभी इसके साथ आपको पता है कि आप SL और TP भी डालते हो। सो मैंने SL डाला, वो होगा मेरा तैंतीस हज़ार पाँच सौ। ओके, एक जीरो ज़्यादा हो गया। ओके, तैंतीस पाँच सौ। टेक प्रॉफिट होगा हमारा, वो होगा हमारा आपका चौंतीस हज़ार पाँच सौ, चौंतीस पाँच सौ के। सो अभी स्ट्रक्चर मैं बताता हूँ, ठीक है। अभी आप इस ट्रे, ये जो ट्रेड पैनल देख रहे हो यहाँ पे कुछ SL और TP का ऑप्शन क्यों नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले इसको समझने से पहले मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि होता क्या है SL और TP पे। अगर आपने बाई का लिमिट ऑर्डर डाला है तो सिस्टम जो है, चाहे वो Binance का हो चाहे हमारा एल्गो एल्गोरिदम का हो, यहाँ से जो ट्रेडिंग करेंगे वो सबसे पहले एक लिमिट ऑर्डर ही डालेगा, ठीक है।
लिमिट ऑर्डर ही डालेगा और लिमिट ऑर्डर जब वो एग्जीक्यूट हो जाएगा, अब इसका स्टेटस होगा not filled, but अगर एक बार फिल्ड हो जाएगा तो ये वो SL और TP डालेगा, ठीक है। और अगर SL और TP में से कोई भी एक ऑर्डर एग्जीक्यूट होता है तो दूसरा कैंसिल हो जाएगा। लेट से ये वाला एग्जीक्यूट होता है तो ये कैंसिल हो जाएगा, ये वाला एग्जीक्यूट होता है तो ये कैंसिल हो जाएगा, समझ गए? तो ये तरीका होता है। तो ऐसा कोई भी सिस्टम वर्चुअल मतलब वर्चुअल में नहीं होता है कि वो आपको तीनों ही ऑर्डर साथ में डाल दे, और डाल भी सकता है तो वो जो भी Binance का रूल है उसके अगेंस्ट होगा। ओके, सो अगर मैं अभी आपको यहाँ पे दिखाऊं, ओके, ये रहा स्ट्रक्चर का फोटो। देखिए टेक प्रॉफिट स्टॉप लॉस ये Binance से ही लिया गया है। If order A executes, order B and C will be place, समझ रहे हैं? जैसे ऑर्डर ए है लिमिट का, बाई इतना इथेरियम पे बाई किया है, 2140 प्राइस। अगर ये एग्जीक्यूट होता है तो ये दो ऑर्डर प्लेस लिखा है। अगर ए, ये ऑर्डर ए, ये अगर एग्जीक्यूट होता है, बी और सी तुरंत सिस्टम डाल देगा, ठीक है। तो बी और सी मान लीजिए एग्जीक्यूट हो गया तो बी और सी सिस्टम ने डाल दिया। उसके बाद अभी अगर if order B execute cancel order C, अगर ये मतलब आपका टेक प्रॉफिट हिट हो गया तो SL क्या करोगे, है ना, तो SL काट देगा। SL हिट हो गया तो टेक प्रॉफिट का क्या करोगे, वो काट देगा। बट आपको लगता है कि मैंने तीनों ऑर्डर डाल दिए, अगर मान लीजिए एक केस हो गया कि ये लिमिट ऑर्डर डाला और आपका ये एग्जीक्यूट, मान लीजिए एग्जीक्यूट हो गया और उसके बाद Binance सर्वर क्रैश हो गया, ठीक है, Binance सर्वर क्रैश हो गया दो घंटे के लिए। अब प्राइस कहाँ कहाँ चला गया, तो उस टाइम ना तो आपका SL जाएगा ना TP जाएगा, क्योंकि Binance का सर्वर हो गया है क्रैश। अभी उसका जब सिस्टम ही क्रैश हो गया है तो आपका ना तो SL लगेगा ना ही TP लगेगा। ओके, इसी तरह अगर API है, API में भी सेम लॉजिक है। सेम लॉजिक का मतलब if by का लिमिट एग्जीक्यूट होता है तो ये API जो है वो चेक करेगा और चेक करने के बाद SL TP डालेगा। उसमें से अगर कोई एक भी एग्जीक्यूट होता है तो दूसरा कंडीशन के देख के कैंसिल करेगा। अगर ये SL एग्जीक्यूट हो गया, ठीक है, और ये इसको मैं बंद कर दूं या मेटा ट्रेडर 5 क्रैश हो जाए या मेरा सिस्टम क्रैश हो जाए, बिजली चली जाए, कुछ भी हो गया, अगर कनेक्शन फेल हो गया तो दोनों ऑर्डर रहेंगे सिस्टम पे और ये SL भी हिट होगा, TP भी हिट होगा, ठीक है। तो क्या करेगा वो सिस्टम कि मान लीजिए SL हिट हो गया तो टेक प्रॉफिट ऑर्डर जो है वो कैंसिल नहीं होगा और टेक प्रॉफिट वाला जो यहाँ पे ऑर्डर है वो दोबारा से एग्जीक्यूट हो जाएगा। समझ गया?
और Binance में भी सेम सिस्टम होता है, जैसा कि मैंने आपको स्क्रीनशॉट दिखाया। बट अगर Binance सर्वर क्रैश होता है या बंद का हो जाता है काम करना, तो उस पर भी सेम सेम सिनेरियो होगा कि ये इनमें से कोई भी ऑर्डर कैंसिल नहीं होगा, क्योंकि कंडीशन चेक करता है वो हर एक सेकेंड पे, हर एक माइक्रो सेकेंड पे, आ, मिन आ, क्या बोलते हैं इसको, मिली सेकेंड, ओके, मिली सेकेंड पे वो चेक करता रहता है कि क्या ये एग्जीक्यूट हुआ, क्या ये एग्जीक्यूट हुआ, क्या। तो अगर जो भी होता है उस हिसाब से कंडीशन के हिसाब से काम करता है। इसलिए SL TP जो होता है वो उसका कोई स्पेशल फॉर्मेट नहीं होता है एपीआई में कि आपको यहाँ पे डालने के लिए प्लेस हो, वो कंडीशन हम बना सकते हैं और वो ये जो एपीआई है वो सिस्टम चेक करेगा। ओके, सो अभी मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ कि लेट्स से ये अभी प्राइस चल रहा है बीटीसी का चौंतीस नौ सौ अस्सी। मैं आपको यहाँ पे डेमो दिखाऊंगा कि एक फ़ाइल मैं यहाँ ड्रॉप ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा, यहाँ पे एक ऑर्डर आएगा और वो ऑर्डर लिमिट पे चौंतीस हज़ार के प्राइस पे आएगा और फिर अगले पाँच सेकेंड में उसको कैंसिल कर देगा। तो ये सिर्फ डेमोन्स्ट्रेशन के लिए है कि आपको दिखाने के लिए कि एपीआई का हम यूज़ किया होता है और वो काम कैसे करता है और किस तरीके से बेनिफिशियल हो सकता है एल्गो ट्रेडिंग में Binance के सर्वर से कनेक्शन को इस्टेब्लिश करने में। सो let's say ये वाला ट्रेड मैंने यहाँ पे डाला, यहाँ पे आपने देखा प्राइस आया और अभी ये कैंसिल हो गया। ठीक है, ऑर्डर हिस्ट्री में आप जाके देखोगे बारह, ये बारह चौंतीस पे आया और नहीं नहीं ये ऑर्डर कैंसिल हो गया है। और यहाँ दिखेगा ट्रेड हिस्ट्री पे, ट्रांजैक्शन हिस्ट्री नो, हम्म, यही वाला ऑर्डर है कि ये कैंसिल हो गया पाँच सेकंड के अंदर। तो ये यहाँ से देखिए मैंने जस्ट एक फाइल ड्रैग एंड ड्रॉप करी है डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए आपको दिखाया किस तरह से ये काम करता है। So that was all, thanks for watching.